और हम जानते हैं सात Nuclear power plants हैं, इसमें रिएक्टर्स ज़्यादा हो सकते हैं। जैसे मान लीजिए सात Nuclear पावर प्लांट है तो इसमें एक में दो रिएक्टर भी हो सकते हैं, तीन रिएक्टर भी हो सकते हैं, छह रिएक्टर भी हो सकते हैं। प्लांट थे नरोरा से हमने स्टार्ट किया, फिर हमने रावत भाटा, रावत भाटा के बाद काकरापारा, फिर उसके बाद हमने तारापुर, कुडनकुलम, कलपक्कम और फिर कैगा, इन सात न्यूक्लियर पावर रिएक्टर को कंप्लीट किया। Hello everyone, this is Sandeep from exam Manthan 24/7 YouTube channel. और कैसे हैं आप सभी? देखिए आज की जो हमारी वीडियो है वो हमारी Nuclear power plants के ऊपर है और मैं इस वीडियो को आपको map के द्वारा कराऊंगा और map में मैं उन पावर प्लांट्स की लोकेशन कहाँ कहाँ पर वो स्थित हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे, कब स्थापित किए गए थे इस पर भी चर्चा करेंगे और किस किस की पार्टनरशिप के द्वारा यानी किस कंट्री की मदद से उन पावर प्लांट्स को स्थापित किया गया था इस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन होगा और जिससे आपको ये चीज़ें आसानी से याद रह सकें map के द्वारा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पहले पावर प्लांट के साथ। पहला पावर प्लांट जो है वो कहाँ पर स्थित है, हम शुरू करेंगे north to south, north to south चलेंगे हम। और सबसे पहले हम बात करेंगे नरोरा। नरोरा पावर प्लांट जो है ये कहाँ पर स्थित है? बेसिकली ये उत्तर प्रदेश में स्थित है और कहाँ पर? बुलंदशहर में। नरोरा जो है ये उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। और इसकी शुरुआत कब की गई थी? इसकी शुरुआत की गई थी 1991 यानी उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में। और ये कैसा पावर प्लांट है? ये है प्रेशराइज्ड हैवी वाटर प्लांट, यानी कि प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर है यहाँ पर। और इसकी जो क्षमता है वो 440 मेगावाट बिजली उत्पादन करने की है। तो ये हो गया आपका उत्तर प्रदेश में नरोरा। अब चलते हैं दूसरा जो पावर प्लांट हमने लिया है वो है रावत भाटा। रावत भाटा पावर प्लांट जो है ये कहाँ पर स्थित है? ये राजस्थान के कोटा में स्थित है। कहाँ पर? राजस्थान के कोटा में। और इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो 1973 ईस्वी में इसे स्थापित किया गया था। और ये किस तरह का पावर प्लांट है? ये है प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर। इसके अंदर जो रिएक्टर है वो किस तरह से काम करता है? वो प्रेशराइज्ड वाटर पर यानी प्रेशराइज्ड हैवी वाटर पर काम करता है। और इसकी क्षमता की बात करें तो ये 1180 मेगावाट बिजली उत्पादन कर सकता है। और ये किस किस की पार्टनरशिप के द्वारा स्थापित किया गया था? तो ये भारत ने कनाडा की मदद से इसे स्थापित किया था। तो इसके बारे में आप अच्छे से समझ पाए होंगे। चलिए अब चलते हैं जो तीसरा पावर प्लांट है वो है काकरापारा। काकरापार जो है वो गुजरात में स्थित है और कहाँ पर? व्यारा डिस्ट्रिक्ट में, गुजरात के व्यारा डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। और इसकी जो स्थापना की गई थी वो 1993 ईस्वी में यानी उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में इसे स्थापित किया गया था। और ये किस तरह का पावर प्लांट है? ये भी प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर। इसके अंदर जो रिएक्टर है वो प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर है। और आपको मैं इनकी लोकेशंस भी साथ के साथ बताता हुआ चल रहा हूँ map पर, आपको ये चीज़ दिख रही होगी, ठीक है, आप इसे अच्छे से समझ पाएंगे। अब चलते हैं तारापुर। अब तारापुर जो पावर प्लांट है ये कहाँ पर स्थित है? ये महाराष्ट्र में स्थित है और इसका नाम क्या है? तारापुर Nuclear power plant. और ये भारत का पहला पावर प्लांट है, ये भारत का पहला पावर प्लांट है और इसे उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में स्थापित किया गया था। बार्क, आपने बार्क नाम सुना होगा, B A R C Bhabha atomic research centre, ये उसी में स्थित है जो तारापुर है। और ये कहाँ पर स्थित है? ये महाराष्ट्र के थाने डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। और इसे, ये जो पावर प्लांट है इसमें जो रिएक्टर है वो किस तरह से काम करता है? ये बॉइलिंग वाटर रिएक्टर है, यानी बॉइलिंग वाटर पर ये काम करता है। और इसकी जो क्षमता है वो 320 मेगावाट बिजली उत्पादन करने की क्षमता है। और इसमें एक और पावर प्लांट है, न्यू, Nuclear रिएक्टर है। देखिए इसमें Nuclear रिएक्टर एक पावर प्लांट में, जैसे Nuclear पावर प्लांट है इसमें एक से अधिक भी रिएक्टर हो सकते हैं। और इसमें जो दूसरा है वो प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर है और उसकी जो क्षमता है वो एक हज़ार मेगावाट बिजली उत्पादन करने की क्षमता है। और इसे जो स्थापित किया गया था इसे यूएस यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स की मदद से भारत ने इसे स्थापित किया था। अब चलते हैं कुडनकुलम। कुडनकुलम जो तमिलनाडु में स्थित है और ये भारत का सबसे बड़ा, आपको फैक्ट याद रखने हैं इनसे रिलेटेड कि भारत का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट है। और ये कहाँ पर स्थित है? तिरुनेलवेली डिस्ट्रिक्ट, कहाँ पर? तमिलनाडु में। और ये किस तरह का रिएक्टर है, इसमें काम जो करता है वो वाटर थ्रू वाटर है, एनर्जी रिएक्टर और प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर, दो तरह के रिएक्टर हैं। और इसकी जो क्षमता है वो 2000 मेगावाट बिजली उत्पादन करने की क्षमता है। और ये जो स्थापित किया गया था ये भारत और रूस, भारत और रसिया की मदद से, यानी भारत ने रशिया की मदद से इसको स्थापित किया था। नेक्स्ट जो है वो है आपका Kalpakkam. Kalpakkam nuclear power plant जो है वो कहाँ पर स्थित है? वो तमिलनाडु में स्थित है। और इसे दूसरे नाम से भी जानते हैं जिसका नाम है Madras atomic power station, MAPS के नाम से भी जाना जाता है इसे। और ये कब स्टार्ट किया गया था? ये 1984 में इसे स्टैब्लिश किया गया था। और कहाँ पर अगर पूछे आपसे तमिलनाडु के किस डिस्ट्रिक्ट में, तो चंगलपट्टू डिस्ट्रिक्ट में इसका। और इसका जो रिएक्टर है वो कैसा है? प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर। और अगर इसके बिजली उत्पादन करने की क्षमता की बात करें तो ये 880 मेगावाट बिजली उत्पादन करता है। और ये किसकी मदद से? ये बार्क, बार्क ने, आपने अभी मैंने आपको बताया था भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर जो है यहाँ पर ज़्यादातर इक्विपमेंट सप्लाई करता है। नेक्स्ट है आपका कैगा। कैगा जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है वो कहाँ पर स्थित है? वो कर्नाटक स्टेट में स्थित है। और ये कब स्थापित किया गया था, इसे कब स्टेब्लिश किया गया था? तो सन 2000 ईस्वी में, नहीं टू थाउजेंड में इसे स्टेब्लिश किया गया था। और ये कहाँ पर? उत्तर कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट में, कर्नाटका में उत्तर कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट में। और ये किस तरह का इसमें रिएक्टर है? प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर इसके अंदर, और जिसकी क्षमता जो है 880 मेगावाट बिजली उत्पादन करने की है। और इस न्यूक्लियर पावर प्लांट ने अभी हाल ही में 2018 में एक वर्ल्ड रिकॉर्ड स्थापित किया था लगातार 940 दिनों तक काम करने का। लगातार 940 दिनों तक इसने लगातार कार्य किया था, ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। और इसे जो इक्विपमेंट प्रोवाइड कराता है वो कराता है भेल, जिसे हम बोलते हैं भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड, वो इसे इक्विपमेंट प्रोवाइड कराता है। तो हमने बेसिकली सब न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के बारे में जाना और हम जानते हैं सात न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं, इसमें रिएक्टर्स ज़्यादा हो सकते हैं। जैसे मान लीजिए सात न्यूक्लियर पावर प्लांट है तो इसमें एक में दो रिएक्टर भी हो सकते हैं, तीन रिएक्टर भी हो सकते हैं, छः रिएक्टर भी हो सकते हैं। तो इस तरह से इनमें कितने भी न्यूक्लियर रिएक्टर हो सकते हैं, पावर प्लांट एक ही होगा। तो हमने अगर हम बात करें, इस वीडियो को रिवाइंड करें तो हमने कितनी चीज़ें याद की। एक तो देखो सात जो न्यूक्लियर पावर प्लांट थे, नरोरा से हमने स्टार्ट किया, फिर हमने रावत भाटा, रावत भाटा के बाद काकरापारा, फिर उसके बाद हमने तारापुर, कुडनकुलम, कलपक्कम और फिर कैगा, इन सात न्यूक्लियर पावर रिएक्टर को कंप्लीट किया। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं। और अगर अच्छी भी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे वीडियो को शेयर भी करें। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड थैंक you.